भारत के यशस्वी प्रदानमंत्री श्री नरेंद्र मुदी जी ने 130 करोड भारतवासियों के स्वास्थ हित में एक सपना देखा, सपना डिजिटल हेल्थ का, जिससे एक ऐसा भारत बने जहां हर भारतिय, चाहे वो देश के किसी भी कोने में हो, जरूरत पढ़ने पर स्वास स्वास्थ समाधान के लिए किसी पेपर वर्क, रसीद या किसी दूसरे व्यक्ति पर आश्रित ना हो, अब उसके मोबाइल में या कंप्यूटर में ही हर वो डेटा हो, जिसका लाब उठाकर वो अपनी हर स्वास्थ समस्या का निदान कर सके, ये है नए भारत की नई उडा नया अभियान आयुष्यमान भारत डिजिटल मिशन 15 अगस 2020 को लाल किले की प्राचीर से मान्य प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने इस महा अभियान का शुभारंब किया और 6 केंद्र शासित प्रदेशों के साथ मिशन के पैलट प्रोजेक्ट की शुरुवात हुई कि नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन के माद्दम से अनेक मुसीबतों से मुक्ति मिलेगी और उत्तम स्वात के लिए हमारा कोई भी नागरी सही फैसले कर पाएगा यह ववस्ता उसे होने वाली है आज जब देश आजादी का अमरित महुत्सव मना रहा है हर भारतवासी के लिए अमरित साबित होने वाले आयुश्यमान भारत डिजिटल मिशन को राश्ट्र को समर्पित किया जा रहा है अब हर देशवासी स्वेच्छा से अपनी युनीक हेल्थ आईडी प्राप्त कर सकेगा जिसमें उसका पूरा हेल्थ रेकॉर्ड जैसे उसकी बीमारी की जानकारी, डॉक्टर द्वारा बताई दवा की जानकारी, लैब रिपोर्ट, दाखिले और डिस्चार्ज का सारांज होगा, इस योजना से न केवल लाभार्थी घर से ही किसी भी जगह के डॉक्टर्ज की जानकारी ले सकेंगे, बलके वो उनसे अपॉइंट्मेंट ले या टेलेफोन से परामर्श कर बीमारी के उपचार के लिए सही दवा और सुजा भी ले पाएंगे, इस जानकारी का डि सुविधा अनुसार किसी अन्य डॉक्टर से साजा भी कर सकेंगे, लाभार्थी के स्वास्थ संबंधी सभी रेकॉर्ड पूरुन रूप से गोपनिया रहेंगे, आयूश्मान भारत डिजिटल मिशन के अंतरगत डिजिटल सूचियां होंगे, जिन में अस्पताल, फार्म स्वास्थ सुवधा केंद्र, डॉक्टर और सभी जरूरी लोगों को शामी किया जाएगा, इसमें आधुनिक चिकित्सा पद्धती के साथ स्राथ आयूश्व अन्य सभी पद्धतियां भी शामिल होंगी, यही नहीं अपने हेल्थ आईडी के जरिये देश्वासी देश की अन्य सभी स्वास्थ योजनाओं जैसे PMJ, RBSK, निक्षय, NHM आधी से भी जोड सकेंगे, स्वास्थ सेवा प्रदान करने वालों को आयूश्यमान भारत डिजिटल मिशन, Ease of Doing Business के नए अवसर भी प्रदान करेगा, यह बस एक मिशन नहीं, एक संकल्प है, भारत का करना का आया कल्प है, स्वास्थ सेवाएं अब होंगी डिजिटल, स्वस्थ होगा भारत का कल, आये डिजिटल स्वास्थ सेवाओं का लाब उठाएं, स्वस्थ और सुखी भारत बनाएं